तो अभी की जो वीडियो है वो है cyclone स्पेशल, या फिर ये कहे कि cyclone के झूठ स्पेशल। कुछ झूठ यहाँ पे खोले जाएंगे। और हम कहना चाहते हैं कि cyclone जी जब कुछ यूट्यूब पर बोलो ना तो थोड़ी सी स्टडी कर लिया करो यार, इतना झूठ भी क्या बोलना जो लोगों को साफ पता चल जाए। Cyclone ने कल एक वीडियो बनाई थी, cyclone ने उसमें बहुत कुछ बोला, कुछ पॉइंट उठाते हैं उसमें से। Cyclone ने बोला था कि मैं बताती हूँ कि क्या हुआ था, मैं बताती हूँ आप लोगों को कि क्या हुआ था। दरअसल पापा जी यहाँ पर थोड़ी सी पी के आए थे, यानी कि इनटेक करके आए थे। क्या इनटेक करके आए थे वो उसे भी नहीं पता होगा, इनटेक करके आए थे। तो मैंने पापा जी से पूछा कि मम्मी की तबीयत कैसी, तो उन्होंने कहा कि मम्मी कुछ ही दिन की मेहमान है और अच्छा है, चालीस साल उसे झेल लिया, अब समझ जाओ आप। ये सब चीज़ें उसने बोली थी, खुद इसने अपने मुंह से बोली थी कि इनटेक कर रखा था। अब ये बोलती है मैडम आज की वीडियो में कि दरअसल पापा जब पीते हैं, जब पापा को टेंशन होती है, पापा किसी डिप्रेशन में होते हैं, इसने जो भी कुछ ड्रामे किया उससे पापा को टेंशन हुआ और भाग के स्कूटी लेके यहाँ पर आए इनटेक करने के बाद में, और उनका एक्सीडेंट हो गया। उससे पहले वो नहीं पी रहे थे, मम्मी के पास से ठीक थे। तो बहन तू डिसाइड कर ले कि पहले वो पी के आए थे या नहीं पी के आए थे, क्योंकि ये दोनों स्टेटमेंट तेरे ही बोले हुए हैं। तो तू पहले ये डिसाइड कर ले, उसके बाद में तू झूठ बोलना, ठीक है। एक तरफ बोलती है कि मैं तो अपने पापा की वीडियो लगा दूंगी, मेरी तो इमेज साफ हो जाएगी, लेकिन मेरे पापा की इमेज ख़राब हो जाएगी। पर दूसरी तरफ वो पापा की इज्जत की पूरी धज्जियाँ उड़ाती है हर तरीके से। सबसे पहले तो इसने ड्रामा किया कि मेरे पापा तो पीते हैं, हम तो बचपन से यही चीज़ें देखते आ रहे हैं, हमारा तो ये हुआ वो हुआ, हमें तो कई बार खाना भी नहीं मिलता था, इतने ज़्यादा हमको परेशान किया जाता था। और इतना ही नहीं, मोलेस्टेशन के भी इसने कई बार चीज़ें उठाई है, हालांकि वो चीज़ें शायद यूट्यूब पर तो नहीं बोली, लेकिन लोगों के सामने बोली है जो कि सामने आ गई थी। इतना ही नहीं, अब अब भाई के पीछे हाथ धोकर पड़ी हुई है। पढ़ो तुम्हारा भाई है, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें तो ये लगता है कि दोनों भाई बहन नौटंकी हो और नौटंकी दिखा रहे हो तो वो तुम दिखाओगे, ठीक है, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन इसने बोला कि एक reaction वाली है जो मेरे भाई के कांटेक्ट में है, उसकी कोई वकील वगैरह, सबको पता है कि किसकी ये बात कर रही थी। वहाँ पे इसने कहा कि एक एक घंटे बात करती है, बिना प्रूफ के तूने किसी पे ऐसा इल्ज़ाम लगाया कैसे? उससे पहले ही जिसकी ये बात कर रही थी बरखा जी, जिनकी ये बात कर रही थी, उन्होंने अपने किसी की लाइफ में बोला था कि हाँ मेरी बात होती है उससे, लेकिन उसने साफ ये बोला हुआ है कि मैं Nidhi के बारे में बात नहीं करूँगा। तो यानी इन दोनों की कभी भी Nidhi के बारे में कोई बात नहीं होती। तो इतना बड़ा एलिगेशन इसने किसी के ऊपर ऐसे ही मुंह उठा के लगा दिया। हर कोई तेरे बहन भाई या फिर कुछ नहीं होते जो तू इतना बड़ा एलिगेशन लगा रही है किसी के ऊपर। अब इसका झूठ नंबर थ्री, इसकी दो वीडियो में इतने ज़्यादा झूठ इसने बोल दिया। इसने बोला कि मेरा उस reaction वाली से मेरी भाभी मतलब रखती थी, मेरी बातें वहाँ पर बता रही थी, यानी कि इसकी सच्ची बातें भाभी ने पोल खोल दी थी वहाँ पर, तो इसलिए इसका रिश्ता टूट गया। लेकिन अगर इसकी शादी की आप वीडियो देखेंगे तो इसकी विदाई तक में भी इसकी भाभी वहाँ पर मौजूद नहीं है। तो ऐसा क्यों?
तुमने ही तो बोला ना कि तुम्हारा पहले रिश्ता सही था लेकिन उसके बाद ख़राब हुआ है जब reaction वालों को तुम्हारी भाभी ने इन्फॉर्मेशन दी। एक बात बताओ, तुम्हारे ही घर वाले इतने खिलाफ क्यों हैं तुम्हारे? तुम जो बोलती हो, कभी ये बोलती हो कि मेरा भाई मुझे लेने के लिए गया था ससुराल में, तुमने एक बार खुद बोला था, तुमने भी और तुम्हारी सास ने भी बोला था कि भाई इस तेरा भाई आया था और सामान लेके गया था। अभी तुमने कल की वीडियो में बोला कि जब मैंने अपने घर वालों को फ़ोन किया कि ये तो मुझे निकाल रहे हैं, मुझे ले जाओ, तो मेरे घर वालों ने मना कर दिया कि हम तुझे नहीं रखेंगे, तू यहाँ पे मत आ। फिर तुम कहती हो कि तुम्हारा भाई लेने के लिए गया, जब वो उन्होंने मना कर दिया था तो फिर वो लेने के लिए कैसे गया? मतलब कंफ्यूजन क्यों क्रिएट करती हो यार? या तुम तो तुम खुद एक्स कर लिया करो कि भाई ये बोलना है वो बोलना है, या फिर तुम सच बोल लिया करो, क्योंकि तुम इतनी कंफ्यूज हो, तुम झूठ बोल जाती हो कंफ्यूजन में। खैर तुम्हें चैलेंज किया गया था कि नाम लेके वीडियो बना दे कि आखिर सबूत दे दे, तो कहाँ है वो सबूत? किस तरीके से, किस बिना पे तुमने इतनी बड़ी बात बोल दी, किसी के ऊपर ये इंजाम लगा दिया कि reaction वाले तो मेरे भाई से मिले हुए हैं इसलिए reaction मेरा भाई मेरे खिलाफ जाता है, ये है वो है। तो बहन ये बता, तेरा सगा भाई, तेरी भाभी, सब तेरे सगे, तेरे इतने ज़्यादा खिलाफ क्यों हैं? तूने बोला कि मम्मी पापा तो डर के रहते हैं मेरे भाई से, तो जब तेरे पापा तुझे यहाँ पे भीख मांग रहे थे कि बेटे मुझे रख ले, मेरी जिम्मेदारी ले ले, तूने क्यों नहीं ली? और जब वो लड़का लेके चला गया तेरे भाई पापा को और जिम्मेदारी निभा रहा है, उनको रोकता भी है कुछ गलत काम करने से या कुछ भी है, भाई डरा के धमका के जिस तरीके से भी रख रहा है, उनकी ज़िंदगी तो वो बचा रहा है ना, लेकिन तुझे ये चीज़ें शायद हजम नहीं हो रही है। भाग के तू कभी भाई के पास पहुंच जाती है, कभी कुछ बोल जाती है। तुम तुमने कहा कि मैं तुम लोगों की वजह से ये सोच रही थी कि मेरा रिश्ता सही हो जाए। रियली रियली में सब्सक्राइबर तुम्हें बोल रहे थे रिश्ता सही करने में, सच में तुमने रिश्ता सही करने की कोशिश की? तुमने बोला कि वो तो सब शो ऑफ कर रहा था कि ये सामान लेके आया हूँ, उसके वो सामान सिर्फ दिखाने के लिए। तो बहन उससे ज़्यादा तो तूने वीडियो छाप दी थी वहाँ जाकर, तो दिखावा कौन कर रहा था? मैं अंकुर का फेवर नहीं लेती क्योंकि मुझे तो तुम दोनों भाई मिले जुले लगते हो भाई, मैं तो सब बोलती हूँ मिली जुली भगत है। तुम लोगों को ये लगता है ये कंटेंट ना छीन ले या वो कंटेंट ना छीन ले। इसने अपने मुंह से कल ये जाहिर कर दिया कि मेरे भाई को ये तकलीफ है, कहीं मैं वहाँ जाके कंटेंट ना बना लूँ, कहीं मैं जाके वीडियो ना बना लूँ। अब इस चीज़ को आप ये देख सकते हैं कि ये मैडम जी दिमाग में लेके बैठी हुई है कि मुझे वहाँ जाना है और वीडियो बनानी है। तो तूने क्यों नहीं कहा एक बार भी, जब तुझे माँ से इतना प्यार से था कि मुझे मिलने दो भाई, मैं वीडियो नहीं बनाऊंगी, ठीक है। लेकिन तूने क्या किया, तूने खुद ही अपने मुंह से बोला कि इन लोगों को डर है कि मैं कहीं वीडियो ना बना दूं, मैं वीडियो बना लेती हूँ, मैं थोड़ा सा वो कर लेती हूँ तो इन लोगों को तकलीफ हो जाती है। तुम वहाँ मम्मी से मिलने जाती हो, मम्मी की तुम्हें चिंता है या तुम्हें कंटेंट की चिंता है? खुद तो तुम इतनी ज़्यादा कंफ्यूज हो, हैं, अपना तो कन्फ्यूज़न दूर करो। दरअसल तुम्हें सिर्फ कंटेंट चाहिए, वो तुम किसी को भी पकड़ के बना सकती हो क्योंकि तुम हो एक नंबर की झूठी। इसने कुछ दिनों पहले अभी एक वीडियो डाली थी जिसमें किसी नलका का नाम लिया था कि मेरी उनसे बात हुई, मैंने उन्हें समझाया, उन्होंने मुझे समझाया, ये है वो है। जस्ट ये सोच रही थी कि मैं अगर नाम लूँगी तो reaction वाले डर जाएंगे। ओ, इसके बाद इसने सीधा सीधा उंगली उठा दी दीवाजी पर। ओ रियली, मतलब तुम्हें क्या लगता है दुनिया इतनी बेवकूफ़ बैठी हुई है, तुम क्या करो, डराने की कोशिश कर रहे हो? खैर चुड़ैलों से सब डरते हैं लेकिन उससे कोई नहीं डरता जिससे तुम डराने की कोशिश कर रही हो। हाँ इतना ज़रूर है तुम्हारा काम तमाम ज़रूर कर देगी वो। तो तुम रिलेशन रखो, हम तो चाहते हैं कि तुम रिलेशन रखो। एटलीस्ट अगर वो इतनी अक्लमंद है, इतनी उसमें समझ है, इतनी समझदार है, कम से कम तुम्हें तो सुधारे, है ना, तुम्हें तो सुधारना चाहिए। लेकिन क्या तुम्हें कोई नहीं सुधार सकता, तुम्हें तुम्हारे माँ बाप नहीं सुधार पाए यार, तो दुनिया क्या सुधारेगी। तुमने कहा कि ये मेरे पापा इतने डरते हैं इससे पापा मम्मी कि मेरे लिए कुछ भी बोल सकते हैं, कुछ भी। माँ बाप ना अपने बच्चे से अगर डर भी रहे हैं, कुछ गलत काम करेंगे जब भी वो डरेंगे, और अगर डर भी रहे हैं तो पहली बात तो तुम्हारे बाप को ना शर्म आनी चाहिए कि चालीस साल झेल लिया, अब वही है। भाई अंकल जी, जिस दिन पैर लटकेंगे ना कब्र में, बहू ही काम आएगी, कोई नहीं काम आने वाला, ठीक है। ये क्या कहूँ, ये फैमिली ही पनौती है, ये फैमिली, इसके संस्कार ही ऐसे हैं, इसलिए ये ऐसी है। संस्कारों पे बोलना नहीं चाहिए, लेकिन जो दिखाते हैं ना उससे ऐसे ही लगता है कि जानबूझ के, जानबूझ के। माँ बाप को भी बहुत अच्छे तरीके से पता है। और तुम्हारे पापा को तुमने खुद कहा कि अंकुर ने यहाँ आने से मना किया, तो फिर वो स्कूटी पे भागे क्यों आए तुम्हारे पास में, है क्यों भागे आए? तुम ही तो कहते हो डरते हैं वो, फिर क्यों भागे आए? पता था उन्हें भी कि भाई तुम वीडियो बना दोगी या बता दोगी, तो फिर क्यों भागे आए थे? दरअसल अंकुर इसलिए मना कर रहा था कि ये वहाँ जाएगी, वीडियो बनाएगी और वहाँ पे ड्रामे क्रिएट करेगी, एक की दो बना देगी। तुझसे इसलिए डरते हैं बहन सब तेरे घर वाले कि तू एक की दो बना के सिर्फ अपने कंटेंट के लिए, सिंपैथी गेन करने के लिए किसी को भी बदनाम कर सकती है। यही रीज़न है कि अंकुर तुझसे दूर भागता है, ये रीज़न है तेरे माँ बाप तुझसे दूर भागने लगे, और यही रीज़न है कि आज तक तेरे सास ससुर ने आकर कुछ भी नहीं बोला। लेकिन तू reaction वालों को नहीं डरा सकती, तू ये डराने की कोशिश कर रही है ना, उस reaction वाले ने ये कर दिया वो कर दिया, कुछ नहीं किया किसी ने, ना ही कोई यहाँ कभी अंकुर का सपोर्ट करता है। लेकिन तू वही है ना, बिल्ली के सपने में चूहे चूहे, तुम्हारे सपने में reaction reaction वाले ही दिखते हैं कि जो भी गड़बड़ कर रहे हैं reaction वाले कर रहे हैं, लेकिन reaction वाले ना कुछ नहीं कर रहे। Reaction वाले जस्ट तुमने जो गड़बड़ की हुई है ना उसको लोगों को बता रहे हैं कि असलियत तुम्हारी क्या है। क्योंकि तुम जो सिंपैथी वाला गेम खेलते हो ना, मम्मी बीमार है, ये बीमार है, वो बीमार है, मम्मी को ये बीमारी हो गई, तुमने तो अपनी माँ की बीमारी नहीं छोड़ी, तुमने तो अपनी माँ की बीमारी अगर दस परसेंट थी तुम्हें सौ परसेंट बता के बताइए कि जैसे भाई बस ख़त्म ही हो गया मामला। तुमने तो ये करके बताया सिर्फ किस लिए, सिंपैथी गेन करने के लिए, लोगों को सिंपैथी में फंसाने के लिए। तुम इतने बेशरम हो, स्टार्टिंग से तुम यही करते आए हो, डिप्रेस करते आए हो लोगों को और झूठ बोलते हुए आए हो, क्योंकि तुम लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि दूसरे इंसान पर क्या बीतती है क्या नहीं बीतती। तुम लोग जस्ट अपना रोना रो लेते हो और दिखाते हो कि हम बहुत दुखी हैं, लेकिन तुम्हारे तुम तो मन में तो तुम्हारे कुछ नहीं होता, तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसके बाद तुम तो रिलैक्स हो जाओगे, लेकिन जो पब्लिक तुम्हें पसंद कर रही है, जो तुम्हारे सपोर्ट में है, वो डिप्रेस हो जाएगी। लेकिन इन जैसे लोगों को जो सपोर्ट करते हैं ना, जो इनकी वजह से डिप्रेस हो जाते हो, भैया तुम हो जाओ, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जो दो चार लोग समझ सकते हैं इसकी बातों को, समझ सकते हैं ना, समझ सकते हैं, वो लोग ये समझ जाइए कि भाई इनकी ये नौटंकी चल रही है, ज़्यादा सीरियस चीज़ को ना ले, कौन सही कौन गलत उस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि दोनों सगे भाई बहन हैं, आज लड़ रहे हैं कल को फिर भाई बहन भाई बहन और फिर फिर वही लड़ाई हो जाएगी इनकी, ठीक है। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.